क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस video में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग Windows 11 operating system में लेटेस्ट वर्जन के Python को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो पहले हमें क्या करना है, जो भी ब्राउज़र हमारे कंप्यूटर पे इंस्टॉल्ड है उसे ओपन करना है। यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में गूगल क्रोम है तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ और उसके बाद हम लोग वेबसाइट का एड्रेस एंटर करेंगे python डॉट ऑर्ग और हम लोग इस वेबसाइट को ओपन करेंगे। यह Python का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट में आते ही हम लोग यहाँ पे डाउनलोड्स ऑप्शन देख सकते हैं। अगर मैं मेरा कर्सर को इसके ऊपर लेके जाता हूँ तो यहाँ पे ये डाउनलोड फॉर Windows और Python का जो लेटेस्ट वर्जन है उसे दिखाता है। यहाँ पे Python वेबसाइट को पता है कि मैं इस वेबसाइट को Windows operating system से ब्राउज़ कर रहा हूँ, तो उसकी वजह से यहाँ पे ये मुझे Windows के लिए डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखा रहा है। अगर आप कुछ और operating system यूज़ कर रहे हैं तो आपको उसका नाम यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे अगर आप लोग चाहते हैं तो बाकी जो operating system है उनके लिए भी Python को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो Python वर्जन है ये अभी 3.10.0 है। आप लोग इस video को कब देख रहे हैं उसके हिसाब से ये Python का लेटेस्ट वर्जन चेंज होता रहेगा। आपको लेटेस्ट वर्जन जो भी अवेलेबल रहेगा उसे डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। यहाँ पे Python के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करने के लिए हम लोग यहाँ पे ये जो Python और जो वर्जन नंबर दिखाई देता है उस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और Python जो है वो आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे हमें शो इन फोल्डर एक ऑप्शन दिखाई देगा, उसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये उस फोल्डर को ओपन करेगा जहाँ पे जो Python का सेटअप फाइल जो है उसे डाउनलोड करके सेव किया गया है। तो यहाँ पे ये नॉर्मली डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर रहता है। अभी Python को इस कंप्यूटर में इंस्टॉल करने के लिए हमें ये जो सेटअप फाइल है इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और ये Python का जो सेटअप है उसे लॉन्च करेगा। यहाँ पे हमें सबसे ज़रूरी एक सेटिंग करना है, वो है कि यहाँ पे एक चेकबॉक्स है नीचे और ये कहता है कि ऐड Python 3.10 टू पाथ, हमें इसे चेक करना है। इससे क्या होता है कि जो एप्लीकेशन Python को यूज़ करके रन होते हैं वो सब ठीक तरीके से रन हो सकते हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली ये जो इंस्टॉल नाउ ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग के साथ Python को इंस्टॉल करेगा। तो मैं अभी इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करता हूँ और Python यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल होगा। अभी हम लोग इंस्टॉलेशन ख़त्म होने तक वेट करेंगे और यहाँ पे इंस्टॉल होते वक्त अगर वो आपसे परमिशन मांगता है तो आपको यस के ऊपर क्लिक करके परमिशन देना है। ठीक है, अब यहाँ पे ये कहता है कि सेटअप वाज सक्सेसफुल, तो हम लोग यहाँ पे ये जो क्लोज बटन है इसके ऊपर क्लिक करके या जो सेटअप है उसको क्लोज करेंगे।
और उसके बाद हम लोग जो फोल्डर और ब्राउज़र हमने ओपन किया था उसको भी क्लोज़ करेंगे। तो अभी यहाँ पे Python इंस्टॉल हो गया है। अगर मैं स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे Python सर्च करता हूँ तो हमें यहाँ पे Python का शेल दिखाई देगा और यहाँ पे Python का IDLE भी दिखाई देगा। अभी हम लोग एक और चेक करेंगे, वो है कि हम लोग ये चेक करेंगे कि क्या Python का जो इंस्टॉलेशन लोकेशन है उसको पाथ एनवायरनमेंट वेरिएबल के साथ सेटअप किया गया है या नहीं। वो चेक करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और सर्च करेंगे कमांड प्रॉम्प्ट CMD और कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे Python space minus minus version, उसके बाद एंटर बटन प्रेस करेंगे तो जो भी Python का वर्जन यहाँ पे इंस्टॉल्ड है उसे यहाँ पे दिखाई देगा। और यहाँ पे ये वर्जन नंबर आपके जो इंस्टॉलेशन है उसके हिसाब से चेंज भी हो सकता है। ठीक है, तो ये हुआ दोस्तों, इस तरह हम लोग Windows 11 operating system में लेटेस्ट वर्जन के Python को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।